पाटी पुलिस टीम द्वारा दो खेतों से तकरीबन छह क्विंटल संतानवे किलो 750 ग्राम पौधों के साथ दो आरोपियों को गिरफ्तार किया। बड़वानी में अवैध मादक पदार्थ के खिलाफ चलाई जा रही मुहिम के तहत थाना पाटी टीम ने दो चचेरे भाइयों के खेतों में से अवैध गांजे के पौधे लगाए गए, जिस पर थाना पाटी टीम द्वारा सर्चिंग अभियान चलाकर पाटी थाना क्षेत्र के ग्राम कुंडा खेड़ा फलिया में सरदार पिता जंगलिया एवं उसके भाई सरफिया द्वारा उनके हिस्से की खेती से तकरीबन छह क्विंटल संतानवे किलो 750 ग्राम गांजे के हरे पौधे जब्त किए हैं, जिसकी अनुमानित कीमत उनसत्तर लाख सतहत्तर हजार पाँच सौ रुपये बताई गई। थाना पाटी टीम द्वारा दोनों चचेरे भाइयों को एनडीपीएस एक्ट के तहत मामले में पंजीकृत कर हिरासत में लिया गया। वहीं दोनों आरोपियों के खिलाफ पूर्व के आपराधिक रिकॉर्ड भी देखे जा रहे हैं। खाद्य विभाग ने मूसाखेड़ी क्षेत्र से अवैध गैस का गोडाउन पकड़ा है। सूचना मिलने पर खाद्य विभाग ने मूसाखेड़ी शनि मंदिर के पास एक गोडाउन पर छापा मारा, जहां पर इक्यावन खाली और 25 भरे हुए गैस के सिलेंडर जब्त किए गए। बताया जा रहा है कि यहां पर बड़े पैमाने पर घरेलू गैस का अवैध व्यापार किया जा रहा था। घनी बस्ती में हादसा होने से जान माल का नुकसान हो सकता था। इंदौर के मूसाखेड़ी रिंग रोड चौराहे के पास शनि मंदिर के सामने खाद्य विभाग ने बड़ा गैस का अवैध गोडाउन पकड़ा है। बताया जा रहा है कि यहां से बड़ी मात्रा में घरेलू गैस की ब्लैक मार्केटिंग की जाती थी। घनी बस्ती के बीच बनाए गए इस अवैध गैस गोडाउन में कई कंपनियों की गैस टंकियां भी खाद्य विभाग को मिली। विभाग के अधिकारी मोहन मारू का कहना है कि घनी बस्ती में इस प्रकार के अवैध गैस गोडाउन किसी बड़े हादसे को न्योता देते नजर आते हैं, जिससे काफी जान माल की हानि हो सकती है। यहाँ पर मंगलश्री और अन्य गैस एजेंसियों की टंकी व गाड़ी विभाग को मिली है। बताया जा रहा है कि एजेंसियों के थ्रू गैस की टंकी यहाँ लाकर स्टूडेंट और व्यावसायिक संस्थानों को महंगे दामों पर बेच दी जा रही थी। खाद्य विभाग ने दो लोगों को आरोपी बनाया है। इसके साथ ही उनकी जांच जारी है। आगे और भी नाम आने की संभावना है। वहीं मंगलश्री पर भी खाद्य विभाग ने प्रकरण दर्ज किया है। इंदौर के बाणगंगा थाना क्षेत्र में दो युवकों ने एक स्ट्रीट डॉग को चाकू मारकर मौत के घाट उतार दिया। पीपल फॉर एनिमल एनजीओ की शिकायत पर पुलिस ने दो बदमाशों के खिलाफ मामला दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार किया है और दोनों पर पशु क्रूरता अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया गया है। मामला इंदौर के बाणगंगा थाना क्षेत्र का है, जहां वाल्मीकि नगर सुलभ शौचालय के पास दो बदमाशों ने स्ट्रीट डॉग को चाकू मारकर मौत के घाट उतार दिया। People's for animal NGO Priyanshu Jain के संज्ञान में आते ही उन्होंने थाने पहुंचकर दो बदमाशों के खिलाफ मामला दर्ज करवाया है। पुलिस के मुताबिक विशाल और मोहित जब वहां से गुजर रहे थे तो वहां स्ट्रीट डॉग इन पर भौंक रहे थे, जिसके चलते इन्होंने स्ट्रीट डॉग को चाकू मारकर मौत के घाट उतार दिया। शिकायत के आधार पर पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर उन पर पशु क्रूरता अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर लिया है।
इंदौर में दो बच्चों की मां के साथ दुष्कर्म का मामला सामने आया है। आरोपी ने महिला से सोशल मीडिया के माध्यम से पहले दोस्ती की, उसके बाद उसके घर जन्मदिन की पार्टी मनाने गया और फिर नशीली दवाई खिलाकर उसकी आबरू लूट ली। सोशल मीडिया के उपयोग के बाद अब उसके दुष्परिणाम भी सामने आने लगे हैं। इस बार सोशल मीडिया का उपयोग करना एक दो बच्चों की मां को महंगा पड़ गया। दरअसल पीड़िता ने तिलक नगर थाना पुलिस को दुष्कर्म की शिकायत दर्ज करवाई है। पीड़िता ने बताया कि आरोपी विकास लोहानी ने सोशल मीडिया पर उसके साथ दोस्ती की। पीड़िता के घर पर उसके जन्मदिन की पार्टी मनाने के बहाने पहुंच गया और उसे और उसके बच्चों को नशीला जूस पिला दिया। उसके बाद महिला की आबरू लूटी और वीडियो बना लिया। आरोपी वीडियो के वायरल करने की धमकी देकर महिला का दैहिक शोषण करता रहा। फिलहाल महिला की शिकायत पर तिलक नगर थाना पुलिस ने दुष्कर्म की धाराओं में केस दर्ज कर आरोपी विकास लोहानी को गिरफ्तार कर लिया है।